ही गाईज, वालकम क्यों माई चानल, आप में से बहुत सारे लोग थामनेल को देखने के बाद ही इस वीडियो के अंदर आये होंगे, आप लोगों ने थामनेल के अंदर जो भी देखा वो बिल्कुल सही है गाईज, जी हाँ गाईज, आप लोगों को अपने इस एक्जाम में बहुत अच्छे से माक्स ला पाएंगे, चलिए जादा टाइम लवीज करते हो, वट अफ़ट से वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप सब चैनल पर फर्स टाइम आए, तो प्लीज चैनल को ज़रूर सब्सक्रा किसी भी कोर्स का स्टुडेंट हो, उसको ये सब्जेक्ट पढ़ नहीं है, ये सब्जेक्ट बिल्कुल कंपल सरी है, ना तो आप इस सब्जेक्ट को बदल सकते हैं, ना ही आप इस सब्जेक्ट को अपने कोर्स से हटा सकते हैं, अब मैं आप लोगों को बताती हूँ, इस स आप लोगों को description में एक link मिल जाएगी जिसके थो आप लोगों को environmental science का previous year का question paper download कर लेना है guys मैंने question paper को video में इसलिए include नहीं किया क्योंकि अगर मैं question paper को video में include करती तो video बहुत जाधा लंबी हो जाती क्योंकि आपके environmental science का question paper वो थोड़ा सा बड़ा है और उसको मुझे आप लोगों को अच्छे से explain करना पड़ता तो वो video आप लोगों के लिए काफी जाधा लंबी हो जाती जिसका कोई benefit नहीं होता आप लोगों को आप लोगों को जाधा कुछ नहीं करना है आप लोगों को बस simply जाकर question paper को download करकर एक बार उसको देख लेना है थाकि आप लोगों को एक idea मिल जाए कि आप लोगों का exam basically आएगा किस type का तो चड़िए ये बात तो हो गए आपके question paper की next बात करते हैं strategy की so guys strategy बहुत जादा simple बनाई है मैंने आप सब के लिए क्योंकि आप सब को पताएए कि आपके exam में जादा time नहीं है सिर्फ 2 महीने हैं आप लोगों के पास पढ़ने के लिए so guys सबसे पहले तुम आप सबसे ही कहना चाहती हूँ कि आप लोगों को इस subject के लिए थोड़ी से self study भी करनी पड़ेगी क्योंकि इस subject बिल्कुल नया है आप सब के लिए आप लोगों ने शायद पहले कभी subject को नहीं पढ़ा है so guys आप लोगों को थोड़ा सा self study में भी subject के लिए time देना पड़ेगा तो आप लोगों को जादा कुछ नहीं करना है guys आप लोगों को सिर्फ अपने chapters को थोड़ा थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट कर देना है इस subject से related ताकि जब मैं आप लोगों को important question प्रोवाइड करूं question answer प्रोवाइड करूं या कोई भी important topic करूं तो आप लोगों easily अपने आपको connect कर सके के मैं आप लोगों को क्या करा रही हूं अब बात करते हैं मेरी तरफ से आप लोगों के लिए क्या strategy रही तो गाइस मैंने जब आप लोगों की environmental science का previous question paper देखा तो उसमें बहुत सारे ऐसे questions थे जो current affairs आए हुए थे current events आए हुए थे तो गाइस मैंने जब उन questions को देखा उसमें से एक question ये था कि स्वच भारत अभ्यान के बारे में आप लोगों से पूछा गया था स्वच भारत अभ्यान एक बिल्कुल current affairs का topic है और environment का बिल्कुल current affairs का topic है और उससे related आपकी exam में question आया हुआ था इसके अलावा गाइस और इवन formula से related भी question आप लोगों के environmental के previous exam में आया हुआ था इन questions को देखने के बाद मुझे ये idea मिल गया कि आप लोगों के environmental science में current affairs से related भी topic आने की बहुत जादा possibility है question आने की बहुत जादा possibility है मैंने ये decide किया है कि मैं आप लोगों को 2019 में environment से related जितने भी current event हुए है उन सब से related सारी information provide करूँगी ताकि अगर आप लोगों के exam में current event से related कोई question आ जाता है तो आप लोगों को उसे easily कर पाए है आप लोगों को ऐसा ना लगे कि अरे यार इसके बारे में तो हमने पढ़ा 11 topic wise इसके अलावा गाइस मैं आप सबको previous year के question भी कराऊंगी जैसे कि मैं हर subject के आप लोगों को करा रही हूं already मेरे चानल पर मैंने history के and political science के आप लोगों को अल्री काफे सारे question करा दिये previous year के गाइस previous year के question कराने का मेरा main motive यह होता है कि आप लोगों को पता हिए कि SOL में previous year के questions बहुत जादा repeat होता है and अगर repeat नहीं भी होते तो examiner question को बदलता नहीं है बस उसको थोड़ा सा modify कर देता है थोड़ा सा change कर देता है आपको basically लिखना वही होता है so guys previous year के questions भी मैं आप लोगों को अच्छे से करांगी इसके अलावा guys अगर कोई expected question है जिसके आने के chances बहुत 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 जादा है आपके exam में तो वो questions भी मैं आप लोगों को include करांगी so guys यह मेरी simplicity strategy रहेगी इस subject को लेकर so guys I hope यह strategy आप लोगों को अच्छी लगेगी and guys मुझे लगता है कि अगर आप लोग इस तरह से पढ़ते हैं अगर आप थोड़ा सा खुछ से भी पढ़ते हैं and plus आप लोगों को जो videos मैं provide करूंगी आप उनको अच्छे से follow करते हैं तो I am sure guys आप अपनी exam में काफी अच्छे से marks ला पाएंगे and guys आप लोग बिल्कुल इस subject को पढ़िए आप लोगों के लिए सब्जेक्ट नहीं हो है इसलिए आप लोग टेंशन ले रहे हैं बट टेंशन मत लीजेए guys यह subject बिल्कुल टफ नहीं है आप लोग एजिली पढ़ सक कि बहुत जल्दी आप सबको वीडियोस प्रोवाइट करना स्टार्ट करते हूं ताकि आप लोगों की प्रिप्रेशन बहुत अच्छी हो जाया आपके semester first के exam से पहले guys इसके अलावा आप सबको जैसे की पता है कि political science का and history के question answer मेरे चैनल पर पहले से available हैं आप सब के लिए सबके लिए useful होगी and yes guys मैं आप लोगों को आपके semester first के exam से पहले काफी सारी questions करा दूंगी काफी सारी topics करा दूंगी जिसे कि आप लोगों को semester first के exam बहुत अच्छे से हो जाएगा so guys just don't worry बस आप लोगों को वीडियो को जादर से जादर शेयर करना है channel को subscribe करना है so guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही so video को like करना अपने दोस्तों के साथ share करना and channel को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूले guys so आज के वीडियो में बस इतना ही thank you so much